नमस्कार दोस्तों, हमारा आज का विषय है section 194N TDS on cash withdrawal. बहुत ही कंट्रोवर्शियल टॉपिक है और ये मान के चलो कि इसमें Finance Act 19 में चेंज आया था, Finance Act 20 में चेंज आया था और इसको लेकर बहुत सारे इकोनॉमिक टाइम्स में बहुत सारे आर्टिकल छपे थे। मैं इसको डिटेल में लेके जाऊंगा, क्लास थोड़ा सा लंबा होगा क्योंकि मैं पूरा डिटेल में लेके जाऊंगा ताकि मेरे व्यूअर्स को इसमें किसी तरह कोई समस्या नहीं हो। आइए आगे बढ़ते हैं। Section 194N, this section was introduced by the Finance Act uh, 19 and it was further substituted by the Finance Act 20. तो एक आपका था जो Finance Act 19 में लाया गया था वो एप्लीकेबल था फर्स्ट सितंबर 2019 से लेकर फर्स्ट सितंबर 2019 टू थर्टीथ जून 2020, और फर्स्ट जुलाई 20 से फिर अलग आ गया। फर्स्ट जुलाई 20 से again that that act was amended. तो आइए हम लोग पहले देखते हैं कि 194N प्रायर टू 1720 क्या था। First our discussion is 194N prior to 1720 क्या था, उसको लेकर हम लोग डील करेंगे। आइए देखते हैं क्या दिया हुआ है। Section 194N was introduced by the Finance Act. सबसे पहले आप ये समझिए कि ये जो 194N है, ये मैंने क्या कहा, TDS on cash withdrawal. Cash withdraw कहां से करते हैं? Cash विड्रॉ करते हैं बैंकिंग कंपनी से करते हैं, या कोई कॉपरेटिव है जो बैंकिंग बिजनेस में इन्वॉल्व है, या आप पोस्ट ऑफिस से के विड्रॉ करते हो। तो ये 194N किसके लिए एप्लीकेबल होगा? 194N is applicable on banking company और cooperative society engaged in banking business and post office, उसके लिए विड्रॉ, उसके लिए एप्लीकेबल होगा। उससे यदि एनी पर्सन, कोई भी पर्सन यदि Cash Withdrawal करता है और साल में एक करोड़ से अधिक रुपया विड्रॉ करता है, ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर एक करोड़ से अधिक रुपया विड्रॉ करता है, तो TDS एप्लीकेबल होगा टू परसेंट के हिसाब से। TDS एप्लीकेबल होगा टू परसेंट के हिसाब से। देखिए क्या लिखा, ये मैं बहुत समराइज वे में 194N को जो प्रायर टू फर्स्ट जुलाई 2020 में जो था, जो Finance Act 19 के थ्रू लाया गया था, मैं बहुत समराइज वे में इसको डील कर रहा हूँ, बहुत ही समराइज वे में। देखिए क्या लिखा है, TDS at the rate of two percent, TDS at the at the rate of two percent on cash payment in excess of rupees one crore. जैसा मैंने कहा था आपको, ये काटेगा कौन? काटेगा कौन? बैंकिंग कंपनी काटेगा कौन? बैंकिंग कंपनी। देखिए कौन काटेगा, किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा? Banking company, cooperative bank, cooperative bank और पोस्ट ऑफिस, उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। क्या काटेगा? टू परसेंट TDS काटेगा। और कब काटेगा? जब आपका Cash Withdrawal होगा in excess of rupees one crore. ये यहाँ पर in excess of word crucial है, in excess of rupees one crore, एक करोड़ से अधिक रुपया यदि आप विड्रॉ करते हो तो जो कंसर्न बैंकिंग कंपनी जहां से आप विड्रॉ कर रहे हो, कोऑपरेटिव बैंक है और पोस्ट ऑफिस है, वहां से ये पैसा को, वो पैसा विड्रॉ करो तो उसके ऊपर टू परसेंट TDS काट लेगा।
तो अब मान लीजिए किसी एक बैंक के मेरा सेविंग अकाउंट भी है, करंट अकाउंट भी है, तो ये जो वन करोड़ का लिमिट है वो किसको लेकर होगा, वो इन एग्रीगेट होगा, वो इन एग्रीगेट होगा। आप लोग को पता है कि सब कुछ सीबीएस के थ्रू होता है, तो जो आपका सभी कोर बैंकिंग सिस्टम के थ्रू होता है, जो कोर बैंकिंग सिस्टम के थ्रू जब होता है तो आपका जो एक बैंक में जितने भी अकाउंट होंगे, किसी भी स्टेट में अकाउंट रहेंगे, वो सारे के सारे क्लब्ड हो जाएंगे। लेकिन आपका अकाउंट यदि एक से अधिक बैंक में, मान लो मैंने पीएनबी से निकाला अस्सी लाख रुपीज और, और एसबीआई से निकाला पचास लाख रुपीज, तब एप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि क्यूमुलेटिव एक करोड़ से अधिक है, लेकिन ये डिफरेंट बैंक है, एक बैंक दूसरे बैंक को ट्रेस नहीं कर पाएंगे, इसीलिए एप्लीकेबल नहीं होगा। आइए, तो मैंने क्या कहा था, आप कितना रुपया निकालने पर एप्लीकेबल होगा, एक करोड़ रुपया निकालने से एप्लीकेबल होगा। हुई था बैंक और कोऑपरेटिव बैंक, कौन सा बैंक, एक पर्टिकुलर बैंक से। मान लो मैंने यदि पांच बैंक से अलग अलग पैसा निकालेंगे तो उसको क्लब नहीं करेंगे, समझ गए। मैंने इस, मैंने इस मैटर को मैंने डिटेल में आपको बोल दिया। आगे देखिए, ये section 194N is not applicable, applicable नहीं होगा इफ रिसिपिएंट इज गवर्नमेंट. यदि आप गवर्नमेंट को पे कर रहे हो तो, सॉरी, यदि गवर्नमेंट पैसा विड्रॉ कर रहा है तो एप्लीकेबल नहीं होगा। गवर्नमेंट यदि पैसा विड्रॉ कर रहा है तो एप्लीकेबल नहीं होगा। बैंकिंग कंपनी, और मैंने क्या कहा था, ये किसके ऊपर एप्लीकेबल है, banking company, cooperative bank and post office. तो सपोज करो इस तीनों के बीच में यदि ट्रांजेक्शन हो रहा है, बैंकिंग कंपनी किसी कोऑपरेटिव बैंक को दे रहा है या कोऑपरेटिव बैंक किसी पोस्ट ऑफिस को दे रहा है, यदि इस तीनों के बीच में ट्रांजैक्शन होगा तो उसके ऊपर 194N एप्लीकेबल नहीं होगा। मैंने क्या कहा, पहला कौन सा था, 194 is not applicable if recipient is government, banking company, cooperative society engaged in banking business and post office. ठीक है, ये तो प्राइमरी थे जो इसमें नहीं आएंगे। इसके अलावा और कुछ है, जैसे आपका बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट, जो आपका बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट है, जो बैंकिंग के बिहाफ में काम करता है, उसके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, जैसे कृषक सब हो गया। नेक्स्ट आपका आपका व्हाइट लेबल एटीएम ऑपरेटर, कुछ लोग ऐसे हैं जो एटीएम में जो पैसा जो डालते हैं, हम लोग उसको व्हाइट लेबल एटीएम ऑपरेटर कहते हैं, ये पूरा कैश में डीलिंग करते हैं, इसीलिए उनके ऊपर भी एप्लीकेबल नहीं होगा। वो बहुत कम मार्जिन में काम करते हैं, टू परसेंट TDS काटने पर उनका कुछ मार्जिन ही नहीं रहेगा, इसीलिए उनके ऊपर ये प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होगा। Who are in, who are involved in the handling of substantial amount of cash as per of their business, as, as a part of their business operation from application of this provision. समझ में आ गया। It is also proposed to empower the central government. और फिर क्या किया, गवर्नमेंट ने अपने अंदर में पावर ले लिया to exempt other recipient through notification in the official gazette in consultation with RBI. Government ने क्या किया, अपने अंदर में एक पावर ले लिया कि यदि गवर्नमेंट चाहे तो through notification in the official gazette with consultation of RBI चाहे तो रिसिपिएंट को एग्जेम्प्ट कर सकता है। तो अभी तक इनिशियली मैंने क्या बताया आपको, 194 एप्लीकेबल कब होगा, जब आपका किसको किसको काटना पड़ेगा TDS? बैंकिंग कंपनी को, कोऑपरेटिव बैंक को और पोस्ट ऑफिस को। कब काटोगे? जो जब जब जो भी रिसिपिएंट है, जो भी आपका Cash Withdrawal कर रहा है, जो अकाउंट होल्डर है, यदि वो Cash Withdrawal कर रहा है एक करोड़ से अधिक, ठीक है, एक करोड़ से अधिक, किसी ने यदि एक करोड़ बीस लाख रुपए विड्रॉ किया तो ट्वेंटी लाख के ऊपर में टू परसेंट के हिसाब से टैक्सेबल होगा। बट ये जो लॉ था ये एप्लीकेबल कब तक था? ये एप्लीकेबल था थर्टीथ जून टू थाउजेंड ट्वेंटी तक, थर्टीथ जून टू थाउजेंड ट्वेंटी तक। अब ये Finance Act ट्वेंटी में जो अमेंडमेंट आया गया था वो कब से एप्लीकेबल है? तो वो आपका वन सेवन ट्वेंटी से एप्लीकेबल है। मैं इसको लेकर एक समरी डिटेल में जाऊंगा, आइए देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। तो देखिए इसमें मैंने क्या कहा था नोट्स में, देखिए cash withdrawal from two different bank shall not be aggregate, very good. Section 194N is applicable from September 2019, वो वो मैं आपको पहले बोल दिया। अच्छा, एक ये बहुत अच्छा केस है, ये एक, एक बहुत अच्छा माने स्टडी है। Proviso is added in section 198। आप लोगों को पता होगा जो Section 198 है, Section 198 क्या बोलता है, जो भी आपका TDS काटा जा रहा है वह आपका इनकम है। मैं सीए हूं, मैंने किसी मैंने किसी अपने क्लाइंट को सर्विस दिया, क्लाइंट ने मुझे पे किया वन लाख रुपीज, उस वन लाख के रुपीज के ऊपर में उस क्लाइंट ने वन नाइन्टी फोर जे में TDS टेन परसेंट काट लिया और नाइन्टी थाउजेंड रुपीज मुझको दे दिया। तो मेरे लिए इनकम कितना हुआ, नाइन्टी या वन, टोटल वन लाख रुपीज मेरे लिए इनकम हो गया। जो TDS कटता है, जो TDS कटता है वो भी आपका इनकम होता है, ये आपको Section 198 में बोला गया। अब जब ये वन नाइन्टी फोर एन आया था Finance Act 19 के थ्रू, उस समय किसी एक बॉम्बे के सीए ने इकोनॉमिक टाइम्स में बुरी तरीके से मोदी गवर्नमेंट की धज्जी उड़ा दी। जो आपने तो पार्लियामेंट में बिल तो पास कर लिए, लेकिन आपको ये नहीं पता है कि जो, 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 जो TDS आप काटोगे वो आपका इनकम हो जाएगा। तो जो आदमी अपना पैसा खुद निकाल रहा है और उसके ऊपर जो TDS कट रहा है वो उसका इनकम कैसे होगा, ये एक बहुत बड़ी बात थी। तो इसको लेकर फिर Finance Act जब प्रेसिडेंट के पास जब साइन होने के लिए गया था, ठीक उसके पहले फिर इसको अमेंडमेंट किया गया था। देखिए क्या लिखा है, प्रोविजो इज एडेड। क्या अमेंडमेंट किया गया? अमेंडमेंट ये किया गया जो 198 में कवर नहीं होगा, जो TDS काटा जाएगा वो Section 198 के अंदर में नहीं होगा, वो इनकम नहीं माना जाएगा, वो 198 का एक्सेप्शन होगा। तो क्या किया देखिए, proviso is added to provide the TDS deducted under section 194N will not be considered as income of the assessee, will not be considered as income of the assessee. I think this point is clear. चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी देखिए 194N आफ्टर एक सात दो हजार बीस, एक जुलाई 2020 के बाद से, फर्स्ट जुलाई 20 के बाद से जो अमेंडमेंट आया था Finance Act 20 के थ्रू, हम लोग अभी उसको डील कर, देखिए क्या किया गया। तो सबसे पहले वही सेम कहानी किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा आप लोग को पता है, बैंकिंग कंपनी, कोऑपरेटिव सोसाइटी, जो बैंकिंग बिजनेस और पोस्ट ऑफिस, ये मैंने पहले डील कर चुका हूँ। किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा? Any person, whether it is be resident और non resident, payment to resident as well as non resident. क्या TDS होगा? TDS at the rate of two percent. मैंने क्या लिखा, read with proviso. Finance Act 20 में क्या किया था, एक प्रोविजो का ऐड कर दिया गया था, ये एक मेजर चेंज था और कोई चेंज नहीं है।
समझ गए। तो प्रोविजो को ऐड कर दिया गया। तो आइए देखते हैं क्या इसमें था। तो नॉर्मली हम लोग प्रोविजो को नेक्स्ट स्लाइड में डील करेंगे। For the for the time of understanding आप ये समझ के रखो कि डिट्टो वही केस है जो 2% टैक्स आपका होगा बैंकिंग, कोऑपरेटिव बैंक और पोस्ट ऑफिस में एप्लीकेबल होगा। पेमेंट टू एनी पर्सन कब एप्लीकेबल होगा? जब आपका पेमेंट किया जाएगा जो, जो अकाउंट होल्डर है जो विड्रॉ करते हैं 1 करोड़ से अधिक ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर। तो ये डिट्टो वही सेम है। तो 1 जुलाई 2020 में जो बेसिक था वो सब कुछ सेम है। ऐड क्या हुआ था? प्रोविजो ऐड हुआ। देखिए प्रोविजो क्या ऐड टू सेक्शन 194N। ये प्रोविजो क्या बोल रहा है? प्रोविजो बोल रहा है कि एक बार मैं इसको ब्रीफ में आपको डील कर दे रहा हूं। लास्ट ईयर को छोड़ के उसके पहले 3 साल तक ये आपने आईटीआर फाइल नहीं किया है तो जो लिमिट पहले 1 करोड़ का था वो लिमिट कम होके हो जाएगा 20 लाख रुपीज का। 20 लाख से लेकर टू करोड़, सॉरी 1 करोड़ तक, 20 लाख टू 1 करोड़ the TDS rate is 2% and above 1 crore TDS rate is 5%। इसी को प्रोविजो के थ्रू लाया गया। देखिए क्या बोला गया, provided that in case of a recipient who has not filed, provided that in case of the recipient who has not filed the return of income for 3 assessment years immediately preceding the previous year in which the payment of the sum is made to him. मतलब यदि 2021 का है तो आपके लिए कौन सा 3 प्रीवियस एप्लीकेबल होगा? 1920 को छोड़ दीजिए, 18 19 17 18 and 16 17। The provision of this section shall apply with some modification. क्या मॉडिफिकेशन किया गया देखिए, द सम जो पहले जो 1 करोड़ था वो 20 लाख रुपीज हो गया। TDS का रेट क्या हो गया? Equal to 2% of the sum where the amount of और the aggregate of the amount as the case may be being paid in cash exceeds 20 lakh rupees during the previous year but does not exceed 1 crore rupees, उसके लिए 2% और an amount equal to 5% of the sum where the amount और aggregate of the amount as the case may be being paid in cash exceeds और 1 crore rupees during the previous year. समझ में आया? 1 करोड़ से अधिक हुआ तो 5% और उससे कम हुआ तो आपका 2%। ठीक है। अब और कुछ प्रोविजो ऐड किए थे। पहला तो प्रोविजो ये ऐड किया था, और क्या ऐड किया था? Provided further that the central government may specify, जो पहले था जो गवर्नमेंट स्पेसिफाई कर देगा, may specify, central government may specify in consultation with the Reserve Bank of India by, by notification in the official gazette the recipient in which case the first proviso shall not apply और apply at a reduced rate if such recipient satisfies the condition specified in such notification. ये गवर्नमेंट ने अपने अंदर में पावर ले लिया, गवर्नमेंट ने अपने अंदर में ये पावर ले लिया कि गवर्नमेंट चाहे तो आरबीआई की कंसल्टेशन के बाद गवर्नमेंट एक notification जो आपका जो प्रोविजो दिया हुआ था 20 लाख से और, अ, जो आपका 20 लाख से 1 करोड़, 20 लाख से 1 करोड़ का 2% और 1 करोड़ से 5% का, वो अप्लाई नहीं होगा या अप्लाई होगा तो रिड्यूस रेट में अप्लाई होगा, subject to the condition specified in the notification. अभी तक इशू नहीं हुआ है, यदि गवर्नमेंट इशू करेगा तो उसके हिसाब से ये गवर्नमेंट अपने अंदर में पावर लेके रख लिया। आगे देखिए।
फिर क्या था, प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट, ये क्या बोला गया है जो ये एप्लीकेबल नहीं होगा, ये पहले भी था, किसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, मैंने क्या कहा था, गवर्नमेंट के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा और एनी बैंकिंग कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, कोऑपरेटिव बैंक के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, पोस्ट ऑफिस के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, गवर्नमेंट के ऊपर नहीं होगा, बैंकिंग कंपनी पर नहीं होगा। माने यदि बैंकिंग कंपनी विड्रॉ करती है, गवर्नमेंट विड्रॉ करता है, कोऑपरेटिव सोसाइटी विड्रॉ करता है, समझ गए, जो बैंकिंग बिजनेस में है और पोस्ट ऑफिस विड्रॉ करता है तो उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। यदि कोई बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट है तो उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, और बैंकिंग कंपनी और कोऑपरेटिव सोसाइटी, समझ में आया, तो engage in the business of carrying on banking, जो भी कैरिंग ऑन बैंकिंग बिजनेस, तो उसके बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। ये आपने पहले भी रीड किया तो वो सेम यहाँ पर है। और क्या था बताइए तो, और था आपका व्हाइट लेबल एटीएम ऑपरेटर, वो भी नहीं होगा, वो भी आपने पहले की, की, किया था। जो व्हाइट लेबल एटीएम ऑपरेटर है वो यदि बैंकिंग का हो या कोऑपरेटिव बैंक का जो बिजनेस में इन्वॉल्व है उसको लेकर। चलिए आगे बढ़ते हैं, आना ही है। देखिए क्या लिखा है, provided also that the central government may specify in देखिए in consultation with the RBI by notification in the official gazette the recipient in which case the provision of this section shall not apply or at reduced rate if such recipient satisfies the condition specified in such notification. ये गवर्नमेंट ने अपने अंदर पावर लेके रखे, ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ। आगे देखिए अब क्या हुआ, गवर्नमेंट ने notification लाया, मैंने क्या कहा था, गवर्नमेंट अपने अंदर में पावर लेके रखे। अब गवर्नमेंट ने notification लाया, तो देखिए क्या लाया, तो सबसे पहले मैंने क्या कहा था, जो एटीएम ऑटोमेटेड टेलर, जो एटीएम ऑपरेटर है उनके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। लेकिन मान लो कोई एचडीएफसी बैंक का एटीएम ऑपरेटर है तो वो तो थ्रू आउट इंडिया में फैला हुआ है, तो जो भी एटीएम ऑपरेटर है, जो व्हाइट टेलर मशीन ऑपरेटर है, ऑटोमेटिक टेलर मशीन ऑपरेटर है, वो काम खुद नहीं करते, वो थ्रू फ्रेंचाइजी काम को कराते हैं। तो ये, ये एप्लीकेबिलिटी फ्रेंचाइजी के ऊपर भी नहीं होगा, ये इसके लिए लिया गया। देखिए क्या लिखा है, Cash withdrawal by cash replacement agencies and franchisee agent of white label automated teller machine operator maintain a separate bank account from which withdrawal is made only for the purpose of replacement cash in the ATM। समझ में आया? तो ये जो व्हाइट ले जो कैश रिप्लेसमेंट एजेंसीज है, कैश रिप्लेसमेंट एजेंसी है, उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। जो व्हाइट लेबल एटीएम ऑपरेटर और उसके फ्रेंचाइजी पर एप्लीकेबल नहीं होगा। कंडीशन क्या है कि they need to maintain a separate account and showing that the withdrawal is made only for the replacement of the cash in the ATM. Next क्या दिया है, cash withdrawal by commission agent of trader operation under APMC, agriculture produce marketing committee. ये जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटिंग है, जो फार्मर्स होते हैं, फार्मर्स जाते हैं और जो एग्री एपीएमसी के पास अपना सामान को जाकर सेल कर देते हैं और बदले में उनसे कैश में पैसा ले लेते हैं। तो ये जो APMC agriculture produce marketing committee है उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि उन्हें बहुत सारे कैश में डील करने पड़ते हैं, इसीलिए उनको कैश में आप यदि फार्मर को बोलोगे कि मैं चेक में पैसा दूंगा तो फिर समस्या हो जाएगी।
और जो विलेज लेवल पर उतने अच्छे बैंकिंग फैसिलिटी भी नहीं है, तो ये एक ऑपरेशनल डिफिकल्टीज है, इसीलिए गवर्नमेंट ने इसको नोटिस किया और इसमें ला दिया गया। Cash withdrawal by commission agent और trader operation under APMC and registered under any law for the purpose of making payment to the farmers on account of purchase of agriculture produce. जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होता है, जो एपीएमसी में जो आपके एजेंट होते हैं, ट्रेडर होते हैं, जो फार्मर से फ्रूट्स वेजिटेबल्स बाई करते हैं, उसके लिए एप्लीकेबल होगा। नाउ एक क्वेश्चन यहाँ पर यह उठता है कि आप यदि वेजिटेबल मंडी में जाते हो तो वहाँ पर फिश भी सेल होता है, चिकन भी सेल होता है, तो क्या ये इसके ऊपर भी एप्लीकेबल होगा? तो हाँ, ये इसके ऊपर भी एप्लीकेबल हो जाएगा। देखिए अब क्या बोला गया, authorise dealer and its franchise agent, जो ऑथोराइज डीलर होते हैं जो आपका मनी चेंजिंग करते हैं उसके ऊपर भी एप्लीकेबल हो जाएगा, या जो उसके फ्रेंचाइज एजेंट है उसके ऊपर भी एप्लीकेबल हो जाएगा। आगे देखिए और क्या बोला गया, देखिए फुल फ्लेज्ड मनी चेंजर, जो पैसे को चेंज करते हैं, registered by RBI and its and its agent maintaining a separate bank account from which withdrawal is made only for the purpose of। समझ में आया, जो फुल फ्लेज्ड मनी चेंजर होते हैं उसके ऊपर भी एप्लीकेबल नहीं होगा, लेकिन कंडीशन क्या, उनको एक सेपरेट बैंक अकाउंट मेंटेन करना पड़ेगा और उससे जो विड्रॉल होगा ओनली फॉर these purposes. पहला क्या लिखा है देखिए तो, purchase of foreign currency from a foreign tourist और non resident visiting India और from resident Indian और their return to India. मान लो यदि कोई फॉरेनर है जो इंडिया घूमने आया है तो उससे फॉरेन करेंसी में बाई करता है और उसको इंडियन कैश देता है, तो ये भी कैश का बिजनेस है, अधिक कैश उनको रखना पड़ता है। या फिर जो इंडियन है जो कभी फॉरेन जो कभी फॉरेन गए थे घूमने के लिए, वो यदि बैक होके आते हैं तो उनके पास जो, जो डॉलर रिमेन रहता है उसके लिए वो चेंज करके देते हैं। समझ में आ जाती है, ये उसके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। Purchase of foreign currency from foreign tourist और non resident visiting India और from resident Indian on their return to India in cash as per the direction और guideline issued by RBI. Is it clear? सबको समझ गए? एक ये देखिए डिसबर्समेंट ऑफ इनवर्ड रिमिटेंस, ये बहुत ही रिलेवेंट है। पहले क्या होता था, बहुत सारे जो लेबर है, बहुत सारे जो मजदूर है, बहुत सारे मेरे, बहुत सारे हमारे भाई बहन जो दुबई में जॉब करते हैं, वो लोग क्या करते हैं, दुबई से पैसा भेजते थे इंडिया में। तो जब दुबई से पैसा भेजते थे इंडिया में तो क्या होता था, एक, एक जो मनी ट्रांसफर के लिए 25%, 20% इस तरीके से रेट चार्ज किया जाता था, एक इलीगल वे में था। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, इसको डायरेक्टली नोटिस किया और क्या किया गया, एक, एक money transfer service scheme RBI द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया, जिसमें आप यदि पैसा ट्रांसफर करते हो तो आपको एक मिनिमम जो आरबीआई का जो फीस होगा उस फीस के हिसाब से ट्रांसफर हो जाएगा। तो ये जो ऑपरेशन जो ये एमटीएसएस का जो काम करते हैं उसके लिए भी 194N का एप्लीकेशन नहीं होगा, because they are dealing huge amount in cash. Disbursement of inward remittance to the recipient beneficiaries in India in cash under money transfer service scheme of RBI.
And a certificate is furnished by the authorized dealer and their and their franchisee agent and sub agent and FMCG, sorry FM माने FMCG full fledged money changer, FMCG means full fledged money changer, and their franchisee agent to the bank that withdrawal is only for the purpose specified above and the direction and guideline issued by the RBI have been adhered to. Adhere to. तो आप लोग समझ गए। तो क्या हो गया, पहले इसके अंदर से फुल फ्लेज्ड मनी चेंजर थे, अब उसकी ये अपने गवर्नमेंट ने उसको एजेंट भी ला दिया और दो अलग-अलग स्कीम भी आ दिया, जो किस लिए ये करते हैं। आइए देखिए, बहुत अच्छा notification था ये। आइए एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको हम लोग डील करते हैं। एग्जाम्पल में क्या दिया हुआ है, Mister Jha has made the following withdrawal, Mister Jha has made the following withdrawal, एक मिनट रुक जाइए, हाँ, made the following withdrawal during the financial year 2021। He has not, अब मैंने क्या कहा, 2021 के लिए रिटर्न कौन सा होगा, लास्ट ईयर को छोड़ के immediately preceding the last previous year, last year को छोड़ के उसके पहले वाला 3 साल, तो 20-21 के लिए कौन सा होगा, 16 17, 17 18 और 18 19, 19 20 को छोड़ के। तो क्या लिखा है, he has not filed the return of income for the previous financial year this and the date of filing return is expired. मैंने क्या कहा, आईटीआर फाइल नहीं किए, तो इस केस में क्या होगा, न्यू लॉ कब से एप्लीकेबल था, न्यू लॉ एप्लीकेबल है फर्स्ट जुलाई 20 से, और पुराना लॉ कब तक था, 30 जून दो, अ, सितंबर 19 टू 30 जून 20 तक से तक ये एप्लीकेबल था। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि पहले के लॉ में 1 करोड़ का लिमिट था, तो हमको पहले चेक करना पड़ेगा कि 30 जून तक 1 करोड़ क्रॉस किया नहीं किया, ठीक है, और 1 जुलाई से न्यू लॉ एप्लीकेबल होगा। आइए देखते हैं क्या लिखा गया, 1/4/20 को अमाउंट कितना विड्रॉ किया, 14 लाख, एग्रीगेट अमाउंट कितना हो गया, 14 lakh. There is no TDS because the rate was 1 crore rupees up to 30 June. अब 21 जुलाई को, अब ये क्या हो गया, 21 जुलाई मतलब क्या हो गया, डेट इज रिलीवेंट, डेट बहुत ही रिलीवेंट है, डेट बहुत ही रिलीवेंट है। अब 1 जुलाई से न्यू लॉ एप्लीकेबल हो गया, उसमें तो लिमिट 40 लाख, 20 लाख रुपीज का था, तो देखिए क्या बोला गया, 26 लाख, टोटल कितना विड्रॉ किया, 40 लाख विड्रॉ किया, तो TDS कितना काटा जाएगा, above to 20 lakh rupees, 2% on above to 20 lakh rupees. तो क्या होगा देखिए, 2% TDS हो गया, 40 लाख माइनस में 20 लाख इंटू 2%, 40,000 रुपीज। नेक्स्ट क्या बोला गया, पच्चीस एट ट्वेंटी को, ट्वेंटी फिफ्थ एट ट्वेंटी को 35 लाख रुपीज, तो क्या हो गया, 75 lakh rupees. How much the TDS, 2% again, सही बात है। तो पहले तो आपने 40 के ऊपर चार्ज कर लिया, तो अब कितना के ऊपर आप चार्ज करोगे, अब आप 75 के ऊपर चार्ज करोगे, डिफरेंस कितना का हो गया, 35 लाख रुपीज कम, तो 35 लाख का 2% 70,000 rupees. Now again next question, 4/9/20 को लेकर 35 लाख रुपीज, अब कितना हो गया, 1 crore 10 lakh rupees. Up to 1 crore the limit is 2%, above 1 crore the limit is 5%। तो देखना पहले कितना हो चुका था, पहले 75 लाख थे, पहले आपका 75 लाख था, अभी कितना एक्सेस हो गया, एक्सेस आपका हो गया 25 लाख के ऊपर में 2% और 10 लाख के ऊपर में 5%। समझ में आया? 25 लाख के ऊपर में 2% और 10 लाख के ऊपर में 5%, total is 1 lakh rupees. Now अब 18 10 20 को 50 लाख रुपीज और विड्रॉ किए तो कितना हो गया? 1 crore 60 lakh rupees. Now the TDS rate is 5%, कितना होगा? 50 लाख का 5%, because the limit of 1 crore has expired, so the TDS rate is 5%, 2 lakh 50,000. Total TDS क्या हो गया? सबको ऐड कर लोगे तो TDS कटा जाएगा। बैंकर जैसे ही आप बैंक से विड्रॉ करते हो लिमिट क्रॉस करते हैं, बैंकर काटना शुरू कर देते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जांपल देखिए। Mister Jha has made the following, Mister Jha has made the following withdrawal during the financial year 2021। फिर से मैं वही बोलता हूँ कि 2021 के लिए कौन सा रिलेवेंट होगा, लास्ट प्रीवियस ईयर को छोड़ के। He has not filed the his return of income for the financial year 16 17, 17 18, 18 19 and that the due date for filing is expired. Expire हो गया। देखिए क्या बोला गया, 1 4 20 50 लाख रुपीज। मैंने क्या कहा था, 36 20 तक पुराना लॉ एप्लीकेबल है, तो so there is no TDS in old law, the the limit was 1 crore rupees. 36 20, 36 20 अभी तक पुराना लॉ ही एप्लीकेबल है, 40 लाख रुपीज कितना हो गया, 90 लाख रुपीज। अब देखो क्या हो गया, ये अभी तक पुराना लॉ एप्लीकेबल है, तो so no TDS on rupees 90 lakh as the new provisions comes into force from 1 July 2020। Is it clear? Now second July को कितना विड्रॉ किया, 30 लाख रुपीज विड्रॉ किए, total is one lakh twenty, one crore twenty lakh, one twenty lakh. तो अब मैंने क्या कहा था, 1 करोड़ तक 2%, above to 1 crore 5%, so 10 lakh का 2% आपका हो गया 20 lakh rupees, and next 20 lakh का 5% हो गया 1 लाख रुपीज। तो टोटल TDS इज, जब भी जब भी टू दो तारीख को 2 जुलाई को पैसा निकालने के लिए जाओगे 30 लाख रुपया, तो डिपार्टमेंट क्या, तो ये बैंकर क्या करेगा, बैंकर आपका 1,20,000 रुपया TDS काट के बाकी पैसा आपको दे, दे देगा। I think this point is clear to all of you.
तो बस आज के लिए इतना ही। इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं। आपको यदि कोई भी डिफिकल्टी हो जो क्या TDS होगा 194N को लेकर, यू कैन सेंड, आप मुझे कमेंट में, वीडियो के कमेंट में आप मुझे कमेंट कर सकते हो, I will reply on that. और सेकंड, मैं, मैंने अपना मेल आईडी भी आप लोग के साथ शेयर किया। यदि आपको लगता है कि कोई डाउट है कि कितना TDS काटा जाएगा तो you can send mail me also on this mail ID. और इतना ही था। Thank you for today, thank you for your listening. Class थोड़ा सा बड़ा हो गया, लेकिन क्या करें ना, यदि इसको यदि मैं छोटा करता तो फिर पूरा कंसेप्ट आपको मैं दे नहीं पाता। आई थिंक कि आप लोग को समझ में आया होगा। आप लोग कमेंट में बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में आप शेयर कीजिए ताकि ये जो 194N में किसी को डिफिकल्टी हो तो वो प्रॉब्लम नहीं रहे। Thank you very much, thank you.